Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे hema ke vrat katha upay channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लड़का होने के दस लक्षणों के बारे में। अगर आपको इनमें से चार लक्षण भी मैच होते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आने वाली संतान एक बेटा ही होगा, यानी कि पुत्र की प्राप्ति होगी। तो आपको सबसे पहले हम बता देते हैं कि कोई भी जो लक्षण होता है वो हंड्रेड परसेंट तो सही नहीं हो सकता, लेकिन कभी-कभी ये गलत भी हो जाते हैं, कभी-कभी सही भी हो जाते हैं। तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर होकर बिल्कुल भी ना बैठें, सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं, अपनी जिज्ञासा को कम कर सकते हैं। सबसे पहले लक्षण की हम बात करते हैं। सबसे पहला जो लक्षण है, अगर आपके फर्स्ट मंथ से ही आपको देखो फर्स्ट मंथ पता लगता है कि आप माँ बनने वाली हैं। सेकंड मंथ से अगर आपको बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग होती है, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ होती हैं, तो आप समझ सकते हैं कि आने वाली जो संतान है वो एक लड़का ही होगा। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगला जो लक्षण है वो है, अगर आपको थर्ड मंथ से ही आपको खांसी बहुत ज़्यादा रहती है और पूरी प्रेगनेंसी रहती है तो ये बेटा होने का लक्षण माना जाता है। अगर ऐसा नहीं है तो आपको एक लड़की होने वाली है। अगले लक्षण की बात करते हैं। छठवें महीने से अगर आपके बच्चा मूवमेंट हलचल करना शुरू करता है, आपको फील होता है, उससे पहले कोई फील नहीं होता, तो ये लड़का होने का ही लक्षण दर्शाता है। ये लड़का होने की पक्की निशानी मानी जाती है। नेक्स्ट लक्षण की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट लक्षण है, अगर आपके पूरी ही प्रेगनेंसी सिर में दर्द बना रहता है, पूरी प्रेगनेंसी सिर में दर्द रहता है, आप दवाइयाँ लेते हैं तब भी ठीक नहीं होता है, तो ये लड़का होने की निशानी होती है। अगर पूरी प्रेगनेंसी रहता है और होने के बाद ही अपने आप ही ठीक भी हो जाता है। अगले लक्षण की बात करते हैं। अगर आपका जो पेट है, नाभि के नीचे आपको, यानी कि नाभि के जो नीचे है, निचला जो हिस्सा है, वहाँ बच्चा आपका मूवमेंट हलचल कर रहा है, ज़्यादा वहीं ज़्यादा रहता है, घूमता फिरता है, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। नेक्स्ट सिम्टम की बात कर लेते हैं। अगर आपकी जो नाभि है, नाभि लाइन आपकी देखो बहुत ज़्यादा डार्क बनी हुई है, बहुत ज़्यादा डार्क है, काली एकदम पड़ गई है और नीचे से ऊपर तक स्ट्रेट बिल्कुल सीधी जा रही है, तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को कंसीव किया हुआ है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगर आपके शोल्डर और आपकी पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, बहुत ज़्यादा पेन बना रहता है, तो ये एक लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को ही कंसीव किया है। नेक्स्ट लक्षण की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो लक्षण है, अगर आपको दूध में से उल्टियाँ आती हैं, आपको चाय में से उल्टियाँ आती हैं, आप नहीं पी पाते हो, तो ये एक बेटा होने का लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को कंसीव किया है। अगले लक्षण की बात करते हैं। अगर आपके हाथ जो हथेली होती हैं बहुत ज़्यादा फटी फटी रहती हैं, आपके पैर की जो एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फटी फटी रहती हैं, पहले आपकी बहुत अच्छी रहती थी, लेकिन आप जब से आप माँ बनने वाली बनी हो, आप प्रेग्नेंट हुई हो, तब से ये काम आपके साथ हो रहा है, तो ये एक लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, बा, बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे से हो गए हैं और आपके होंठ बहुत ज़्यादा फटे फटे से रहते हैं, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को कंसीव किया है। ये कुछ लक्षण थे जो हमने आपको बताया। अगर इनमें से चार लक्षण भी सही निकलते हैं तो आप समझ सकते हैं आने वाली संतान एक बेटा ही होगा।